हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल कैसे है आप आई होप अच्छे ही होंगे देखिए आज मैं क्रोश्या से बना हुआ एक पैटरन लेकर आई हूँ जो बहुत ही अच्छा दिकाई देता है एक मकडी जैसा बनता है मकडी की तरह यह डिजाइन दिकाई देता है दस नंबर का क्रोश्या लिया हुआ है यह देखिए मैंने यह दस नंबर का क्रोश्या लिया हुआ है और यह बुलन यह बुलन ली हुई है इससे मैं बनाना सिखाऊंगे आपको तो फ्रेंड्स मेरा वीडियो अच्छा लगे मेरा डिजाइन अच्छा लगे तो मेरी वीड इविकेशन मिलती रहे तो चलिए इसको बनाना सिखाती हूँ मैं देखिए फ्रेंड्स मैंने ये चैन बना लिए सबसे पहले हम चैन बना लेंगे और जितने भी चोड़ाई आपको चाहिए उसे साफ से चैन बना लें और हम एक दो तीन चार पांच छे चैन छोड़के एक डबल क्रोशिया बनाएंगे और एक दो दो चैन बनाएंगे दो चैन बनाने के बाद एक दो चैन छोड़के तीसरे मेंसे एक डबल क्रोशिया बनाएंगे कि इस तरह बॉक्स जैसे बनता है वैसे बनाएंगे एक दो चैन सीजक्ड बनाइंगे फिर दो छोड़ News के । तीसरे में हमको डबल क्रोसीय बनाएंगे इस रो में पूड़ करना है दो बनानी है और दो यहां पर छोड़ने है और तीसरे में हमको डबल क्रोसिया बनाना है फर्स ट्रो में हम यही करेंगे पूरे में देखे फ्रेंड्स फर्स रो मेंने इस तरह बना लिए है इक दो तीन चार पांच चैन बनाएंगे पांच चैन बनाने के बाद हम यहां पर इसमें डबल क्रोसिया बनाएंगे इस तरह से फिर एक दो तीन चार पांच छे चैन बनाएंगे अब यह देखो एक दो दो को छोड़के तीसरे में से हम इस तरह लूप बनाएंगे एक दो तीन चार पांच पांच लूप बनाएंगे पांच लूप को इस तरह से हमको एक मोटा सा बबल्स बनाना है फिर हम एक दो तीन चार पाच छे छे चैन बनाएंगे छे चैन बनाने के बाद फिर हम ये दो डब्बे स्किप्ट करेंगे और इहां पर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे एक दो तीन तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे फिर एक दो तीन चार पाच छे छे चैन बनाएंगे फिर देखों ये दो डबे स्किप्ट करके फिर हमको यहां पर लूप बनाने हैं पाच छे चैन बनाएंगे चे चैन बनाने के बाद हम यहां पर एक डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से डबल क्रोशिया बनाएंगे फिर एक दो चैन बनाएंगे फिर इसमें हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से तो यह हमारा लास्ट में एक बॉक्स बन जाएगा फिर एक दो तीन चार पांच पांच चैन बनाएंगे पांच चैन बनाने के बाद फिर यहां पर एक डबल क्रोशिया बनाएंगे एक दो तीन चार पांच छे छे चैन बनाएंगे फिर देखो इसमें सिंगल क्रोशिया बनाएंगे यहां पर तीन एक दो तीन तीन सिंगल क्रोशिया बनाएंगे फिर एक दो तीन चार पांच छे छे चैन बनाएंगे फिर देखो यहां पर फिर हम यहां डबल क्रोशिया बनाएंगे एक दो तीन इस तरह से फिर छे चैन बनाएंगे फिर यहां सिंगल क्रोशिया बनाएंगे तीन एक दो तीन तीन सिंगल क्रोशिया बनाएंगे फिर छे चैन बनाएंगे एक दो तीन चार पांच छे छे चैन बनाएंगे यहां फिर डबल क्रोशिया बनाएंगे फिर दो चैन बनाएंगे दो चैन बनाएंगे दो चैन बनाने के बाद फिर यहां पर एक डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से हमारे यह डिजैन स्टार्ट हो जाएगा यह देखों आगे फिर हम एक दो दो तीन, चार, पाँच, पाँच चैन बनाएंगे, फिर यहाँ पर डूबल क्रोशिय बनाएंगे, इस तरह से यह हमारा बॉक्स बनता जाएगा, एक, दू, तीन, चार, पाँच, शे, छे चैन बनाएंगे, फ्रेंड्स, फिर देखो, यहाँ पर हमने तीन सिंगल क्रोशिय बनाएंगे, इसी को उपर हमको तीन सिंगल क्रोशिय बनाने है, ऐसे एक, दू, तीन, यह देखे करेंड्स, इसमें हमने छे चैन बना लिएंगे, अब यहाँ पर डूबल क्रोशिय, तीन डूबल क्रोशिय बनाएंगे, उन, एक, दो, तीन, तीन डबल क्रोशें बनाएं, फिर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, छे चैन बनाएं, उसके बाद फिर इसमें सिंगल क्रोशें बनाने हैं, एक, दो, तीन, तीन सिंगल क्रोशें बनाने हैं, फिर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, छे चैन बनाएंगे, फिर इसमें डबल क्रोशें बनाएंगे यहाँ पर, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच चेन बनाएंगे, फिर इसमें डबल क्रोशें बनाएंगे, यह देखो, एक, दो, तीन, चार, पांट, छे, छे चन बनाएंगे, अब देखे, यह बीच में है, जहाँ पर यह हमारी बीच में है, यहाँ पर हम लूप बनाएंगे, इस तरह से, एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच लूप बनाएंगे, इस तरह से हम ऐसे हैं, फिर छे चैन बनाएंगे, अब देखे फ्रेंट्स, यह इसमें हम छे चैन बनाने के बाद डबल क्रोशे बनाएंगे, एक, दो, तीन, फिर एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, छे चैन बनाएंगे, फिर यहाँ इसमें सेंटर में हम लूप बनाएंगे, पांच, एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच लूप बनाएंगे, इसमें इस तरह से बनाना है, एक, दो, तीन, चार, पांच, यहाँ छे चैन बनाएंगे, फिर यहाँ पर एक्स डबल क्रोशे बनाएंगे, इस तरह से फिर एक, दो, दो चैन बनाएंगे, फिर इसमें हम एक डबल क्रोशे बनाएंगे, इस तरह से हमारे साइड में यह बॉक्स बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, पांच ही बनाएंगे, फिर यहाँ एक डबल क्रोशे बनाएंगे, अब देखे, यह हमारा, मकडी जैसा बन गया है, यह देखो, फिर इसके उपर आब हम यहाँ डबल क्रोशे बनाएंगे, जैसे हमने इसमें बनाए हुआ है, यह देखो, फुरी लाइन डबल क्रोशे बनाएंगे, इस तरह से, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, जैसे हमने छे चैन बनाए थी, यह दबल क्रोशे बनाएंगे, फिर इस तरह भी छे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, इस तरह से हमने छे बना लिए, अब देखो, इसके उपर भी हम, तीन हैं, जो तीन के उपर तीन बनाएंगे, पिर इसमें छे डबल क्रोशे हमने इसे हैंगे, एक, दो, तीन, चार, पाच, छे, इस तरह भी छे बनाने, एक, दू, तीन, चार, पाच, छे, तो देखिए फ्रेंट्स, पूरे में हमने इस तरह ये डवल क्रोश्य बनाए और इसमें ये देखो, एक इसमें डवल क्रोश्य बना देंगे, फिर एक, दो चैन बनाएंगे, फिर लास्ट में, फिर डवल क्रोश्य बनाएंगे, इस तरह क्रेंट्स बार-बार रिपीट करने से हमारा ये पैटर्न बनता हुगा, चला जाएगा, ये देखो, इस तरह बन जाएगा हमारा पैटर्न, तो मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो, मेरा डिजाइन अच्छा लगा हो, तो मेरी वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, जाएज ज्यादा शेयर करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें, थैंक यू, बाइ-बाइ